नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल stocks education में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं biogen pharma chem industries limited. क्या इस कंपनी को बाई करना चाहिए? अभी हाल ही में इस कंपनी में एक करेक्शन आपको देखने को मिला, लेकिन करेक्शन बहुत बड़ा नहीं था। तो क्या यह कंपनी आगे चल के फिर से गिरावट दिखाएगा? जो लोग इस कंपनी में ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं उनके लिए क्या डिटेल्स हो सकता है, और जो लोग बाई करना चाहते हैं क्या उन्हें बाई करना चाहिए, और बाई करना भी चाहिए तो किस प्राइस पे बाई करना चाहिए? दोस्तों सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कोई भी पार्ट मिस न करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो देखते हैं इस कंपनी के डिटेल की। दोस्तों अगर इस कंपनी के 52 वीक लो और 52 वीक हाई की बात करें तो 19 पैसे का इस कंपनी ने अपना लो बनाया था, जबकि इस कंपनी ने अपना हाई बनाया एक रुपये छाछठ पैसे पे, जो कि आज का हाई भी था। तो देखते हैं इस कंपनी के और डिटेल को। दोस्तों अगर इस कंपनी के फंडामेंटल पे नज़र डालें तो आप देखेंगे यह कंपनी फुल्ली डेप्ट फ्री है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अगर इस कंपनी के हम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो 11.5 करोड़ का कंपनी ने इन्वेस्टमेंट कर रखा है। कंपनी के फ्री कैश फ्लो की बात करें तो 3.95 करोड़ का डिटेल आपको देखने को मिलेगा, यानी कि कंपनी का फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रांग है। लेकिन कंपनी में एक वीक पॉइंट भी आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि इस कंपनी का प्रमोटर्स होल्डिंग, जो कि जीरो परसेंट के साथ कंटिन्यू कर रहे हैं। तो देखते हैं इस कंपनी के और डिटेल को। दोस्तों अगर इस कंपनी के शॉर्ट टर्म के चार्ट में हम डिटेल देखें तो आप देखेंगे कंपनी ने यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया एक रुपये चौवन पैसे के पास में, और यह कंपनी अपना सपोर्ट लेता है एक रुपये सत्ताईस पैसे के पास में। और जब यह कंपनी अगेन बाउंस बैक करता है तो प्रीवियस हाई को ब्रेक करके उसके ऊपर निकल जाता है। दोस्तों क्या इस कंपनी में फिर से आपको लोअर सर्किट लगता हुआ दिख जाएगा? बिल्कुल देखने को मिलेगा, लेकिन कब देखने को मिलेगा उसकी भी बात कर लेते हैं। जब इस कंपनी का आर एस I 92 से लेकर 95 के बीच में जाएगा, या फिर इसको ब्रेक करके जैसे ही इसके ऊपर निकलेगा तो इस कंपनी में आपको अगेन गिरावट देखने को मिल जाएगा। तो जो लोग भी इस कंपनी को बाई करना चाहते हैं उस टाइम इस कंपनी को बाई करके चल सकते हैं। अगर आप अभी इस कंपनी को बाई करते हैं तो आप कहीं ना कहीं काफ़ी बड़ा रिस्क ले रहे हैं, इसीलिए उस रिस्क को कम करने के लिए मेरे ख्याल से अभी आपको इस कंपनी को बाई नहीं करना चाहिए। करेक्शन दिखा दे उसके बाद आप चाहें तो बाई करके चल सकते हैं। जिन लोगों ने लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू किया है वो चाहे तो कंटिन्यू कर सकते हैं। जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म के लिए बाई कर रखा है वो चाहे तो एक रुपये पचास पैसे पे अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। अगर उन्हें निकलने का मौका मिलता है और यह कंपनी उसके नीचे जाता है तो आप इस कंपनी को बेच के निकल भी सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.